हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RK the wonder kitchen में। आज बनाएंगे मटन पालक की रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। पालक ना खाने वाले भी मटन के साथ एक बार पालक बना लोगे तो आप इसे बार बार बनाना पसंद करोगे। तो चलिए बिना देर के हुए मटन पालक बनाना स्टार्ट करते हैं। आधा किलो पालक लिया है। पालक को अच्छे से साफ़ कर लिया है। साफ़ करने के बाद अब पालक को काटेंगे। इस तरीके से पालक को बारीक बारीक काट के तैयार कर लेंगे। मटन पालक दोनों बराबर रखेंगे, आधा आधा किलो। पालक मैंने सारा काट लिया है। काटने के बाद पालक को बहुत अच्छे से तीन चार बार साफ पानी से धो लिया है और मटन को भी अच्छे से धो के रख लिया है। दोनों चीज़ें बराबर रखने से मटन पालक बहुत ही टेस्टी बनते हैं। मसाला पीसेंगे। एक मीडियम साइज़ की प्याज, दस बारह लहसुन की कलियाँ, अदरक के टुकड़े, जीरा, हरी इलायची, लौंग, एक बड़ी इलायची मिक्सी के जार में डाल के थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद मिक्सी के जार का ढक्कन लगा के मसाला पीस लेंगे मटन पालक के लिए। मसाला पिस गया है। अब थोड़ा सा मिक्सी के जार को पानी डाल के साफ़ कर लेंगे। मसाले में डाल देंगे पानी को। आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच से कम हल्दी ऐड करेंगे। ये सारे सूखे मसाले ऐड कर दिए हैं। मसाला बिल्कुल तैयार हो गया है मटन पालक के लिए। मीडियम आंच पे कुकर को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब इसमें एक बड़े चमचा सरसों का तेल डाल देंगे। सरसों के तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। गर्म करने के बाद इसमें दो हरी इलायची डाल देंगे। हरी इलायची डालने के बाद एक मीडियम साइज़ के बारीक कटी हुई प्याज और तीन चार हरी मिर्च को गरम तेल में डाल देंगे और हल्का सा ब्राउन कर लेंगे। प्याज अच्छे से ब्राउन हो गई है। अब इसमें मटन को डाल देंगे। मटन हमने अच्छे से धो के पहले से रखा हुआ था। मटन को डालने के बाद अब मटन को गरम तेल में अच्छे से चला लेंगे। इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा गरम तेल में और ये फ्राई भी हो जाएगा। इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अब ये जो हमने मसाला तैयार करके रखा हुआ था, मटन के साथ में मसाला भी डाल देंगे और मसाले को अच्छे से चला देंगे मटन के साथ में। मसाला हल्का सा भुन गया है। अब इसमें पालक ऐड कर देंगे। सारे पालक को इसी तरीके से ऐड करने के बाद अच्छे से मटन के साथ में चला देंगे। मटन पालक अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। मिक्स करने के बाद कुकर का ढक्कन लगा देंगे। कुकर में दो सीटी आने देंगे। दो सीटी आने के बाद आंच को हल्का कर देंगे बीस मिनट के लिए। बीस मिनट के बाद ढक्कन खोलेंगे। ढक्कन खोलने के बाद मटन को चेक करेंगे, मटन गला है कि नहीं। मटन गला ना हो तो आप इसमें एक आध सीटी और लगा दें, मटन बहुत अच्छे से गल जाएगा। यहाँ मैंने दो मिनट के लिए हल्के आंच पे मटन को ढक के रखा हुआ था। मटन बहुत अच्छे से गल गया है। अब इसमें हरे धनिया के पत्ते ऐड कर देंगे और हरे धनिया के पत्ते ऐड करने के बाद अच्छे से चला देंगे। ये देखिए कितने बढ़िया से मटन पालक अच्छे से बन गए हैं। अब इसे बाउल में सर्व कर लेंगे।
मटन पालक को आप रोटी या चावल के साथ सर्व करेंगे, इसका टेस्ट और भी बढ़िया आएगा। ये देखिए कितने तरीदार और मज़ेदार से मटन पालक बने हैं। तो आप इसी तरीके के मटन पालक एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें।
वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली नई रेसिपी के साथ।